सीटी के एग्ज़ाम में जो हमारा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, उसमें लगभग सात लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ बहत्तर लोग अपीयर हुए थे, जिसमें से तीन लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ छब्बीस लोग उत्तीर्ण हुए हैं। और अभी अगले पंद्रह दिन में लगभग पैंसठ हज़ार जो पोस्टों के अगेंस्ट एडवर्टाइजमेंट हो जाएगी। और अब की बार हम ये कर रहे हैं कि सारी एडवर्टाइजमेंट हम एक ही दिन देंगे ताकि बच्चे किसी कन्फ्यूज़न में न ना रहें और वो अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से अपने आवेदन कर सकें। अगले पंद्रह दिन में विज्ञापन जारी हो जाएगा।
ये पंद्रह दिन में विज्ञापन होगा, कौन कौन से ग्रुप की नौकरियाँ होंगी और सिर्फ CET पास उम्मीदवार ही इनके अंदर जो है आवेदन कर सकेंगे?
बिल्कुल CET पास ही उम्मीदवार जो है वो क्वालिफाई है कि वो अगली पोस्ट के लिए आवेदन कर सकता है हमारे स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। जो सी क्लास है, अगर उसमें टीचर छोड़ दें हम साढ़े सात हज़ार, तो उसके अलावा तीस हज़ार पाँच सौ पोस्टें जो हैं वो हमारे पास सरकार की तरफ से आ गई हैं और छः हज़ार पुलिस की कांस्टेबल की भर्ती सरकार ने हमारे को करने के लिए कहा, जिसमें पाँच हज़ार मेल और एक हज़ार फीमेल कैंडिडेट और इसके साथ टीजीटी साढ़े सात हज़ार। अगर इन सब का टोटल करें लगभग बयालीस हज़ार से ऊपर सी क्लास के लिए और डी क्लास के लिए लगभग बीस हज़ार आवेदन के लिए हम अप्लाई कराएंगे बच्चों से अभी, और पहले चरण में लगभग चौदह हज़ार के लिए अप्लाई कराएंगे डी में, क्योंकि डी का अभी CET होना है और वो प्रस्तावित है चार पाँच मार्च और दस और ग्यारह मार्च को।
कितने लोग सर उसके अंदर आवेदन कर चुके हैं डी क्लास के लिए, ग्रुप के लिए अगर हम बात करें?
डी क्लास और सी क्लास में लगभग सभी कैंडिडेट बराबर कैंडिडेट थे जिन्होंने अप्लाई किया था, ग्यारह लाख बाईस हज़ार लोगों ने। तो अब हमने उनका अवलोकन किया तो हमने ये पाया कि लगभग साढ़े दस लाख जो कैंडिडेट हैं वो कॉमन हैं डी और सी में। कुछ सत्तर एक हज़ार कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने डी नहीं भरा, उन्होंने सिर्फ सी भरा था। तो एक तरह से ये अनुमान है कि दस लाख चौवन हज़ार लोग जो हैं डी के लिए अपीयर होंगे।
सर आप फरवरी के पहले सप्ताह में, क्योंकि पंद्रह दिन बाद आप कह रहे हैं कि करीब पैंसठ हज़ार नौकरियां जो हैं वो आप निकालने जा रहे हैं। इसके अंदर नौकरियों की अगर हम बात करें, अभी डी का जो CET है वो नहीं हुआ है, नौकरियों का जो इश्तिहार है वो आप फरवरी के पहले सप्ताह में निकाल देंगे, जबकि डी का जो टेस्ट है वो आप बता रहे हैं कि मार्च के अंदर तारीखें निर्धारित की गई हैं। ये किस तरीके से होगा सर?
हमने जैसे सी का लिया है एग्ज़ाम और अब रिजल्ट भी दे दिया है, इससे पहले हम सी की एडवर्टाइजमेंट कर चुके हैं एक तरह से, मतलब एडवर्टाइजमेंट ना कहें तो बच्चों को हम इंटीमेशन दे चुके हैं कि हमारे पास ये ये पोस्टें इस इस विभाग की हैं। कल कैंडिडेट ये ना कहे कि सी टी मैंने इसलिए नहीं दिया था कि मेरे लायक तो पोस्ट ही नहीं आ रही थी इसमें, तो इसलिए डी का भी हम विज्ञापन करने जा रहे हैं एग्जाम से पहले ही कि हमारे पास इस विभाग की, इस इस विभाग की ये ये पोस्टें डी के लिए आ गई हैं, ताकि बच्चे उसके लिए प्रिपेयर हो जाएं।
डी में कौन कौन सी सर पोस्टें रहेंगी अगर हम बात करें ग्रुप D के अंदर जो आप निकालने जा रहे हैं?
डी में लगभग 36 तरह की पोस्टें हैं। चौकीदार है, माली है, अर्दली है, धोबी है, नाई है, बेलदार है, इस तरह की बहुत सी पोस्टें हैं जो डी क्लास में आती हैं, जिनको चतुर्थ श्रेणी कहते हैं।
सर CET जो अभी हुआ उसके अंदर कुछ त्रुटियां जो है वो पाई गई, कुछ का कहना था कि पीपीपी की वजह से सही अंक नहीं मिले हैं, कुछ खामियां जो है छात्रों की तरफ से उसमें बताई गई, उसको लेकर के क्या विचार किया जा रहा है सर?
ये हमारा पहला प्रयास था और पहले प्रयास में कुछ न कुछ त्रुटियां रह जाती हैं और हमने ये कहा था अपने जो नोटिफिकेशन में कि हम सारी वेरिफिकेशन जो है वो ट्रिपल पी के आधार पे करेंगे, तो ट्रिपल पी में ही कुछ त्रुटियां पाई गई हैं, तो इसलिए हम एक पोर्टल खोल रहे हैं कि अगर किसी कैंडिडेट को कोई क्लेम करना है या किसी को विड्रॉल करने हैं, किसी ने क्लेम किया कि मेरे घर में नौकरी नहीं है और वो एक लाख अस्सी हज़ार की कैप में आ गया, क्योंकि सरकार ने नीति बनाई है कि अगर घर में नौकरी नहीं भी है और एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से ज़्यादा उसकी इनकम है वार्षिक, तो उसको इसका लाभ नहीं मिलेगा। तो इस तरह की जो कुछ त्रुटियां हुई हैं कि जिस, जिसको नंबर मिलने चाहिए थे उसको मिले नहीं, किसी को नंबर जिसने क्लेम भी नहीं किया था वो परिवार पहचान के आधार पे ही हमने उसको नंबर दे दिए, ग्रांट कर दिए। तो इसलिए हम पंद्रह दिन के लिए पोर्टल खोल रहे हैं ताकि इन सारी त्रुटियों को हम ठीक कर सकें।
वो पोर्टल सर कहाँ पर जो है आवेदक जो है उसको देख सकते हैं, क्या उसका जो यूज़र नेम है वो रहेगा?
वो ऑन, ऑनलाइन ही है, ऑनलाइन ही बच्चों को हम एक लिंक देंगे, उस लिंक पे जाके, लिंक ही नहीं देंगे, एक प्रेस्क्राइब परफॉर्मा भी देंगे कि आपने अपनी कंप्लेंट या जो आपका क्लेम है वो इस उस परफॉर्मे में आपने फिलअप करना है।
कब तक दूर कर दिया जाएगा सर? पंद्रह दिन में तो आप खोलने की बात कर रहे हैं, उधर दूसरी तरफ नौकरियों के आवेदन इश्तेहार भी आप निकालने की बात कर रहे हैं।
नहीं, ये जो अप, अपडेट है और विज्ञापन है ये आपस में क्लैश नहीं करेंगे। हम विज्ञापन भी और ये अपडेट भी पैरेलल चलाते रहेंगे। ये नहीं हम इंतज़ार करेंगे कि पहले हम अपडेट कर लें उसके बाद हम विज्ञापन निकालें, ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलेगी।
आवेदन के लिए सर कितना टाइम रहेगा, जो नौकरियों का इश्तेहार निकल रहा है, कितने समय तक आवेदन जो है वो किया जा सकेगा?
जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट की गाइडलाइन है, उससे उसमें कम से कम 21 दिन बच्चों को देने होते हैं। तो अभी हम विचार कर रहे हैं कि हम 21 दिन दें या एक महीना दें या 21 दिन दे के कुछ सात दिन दोबारा बढ़ा दें डेट, तो अभी विचार हो रहा है उस पर।
तो डी ग्रुप के सर किस तरीके से आवेदन कर पाएंगे, क्योंकि उनके तो एग्जाम अभी नहीं हुए होंगे, मार्च में एग्जाम है।
नहीं, डी ग्रुप के लिए कोई आवेदन दूसरा आवेदन नहीं है। जो उन्होंने CET में आवेदन किया है उसके आधार पर ही जो हमारे चौदह हजार
अच्छा ठीक है, यानी अगर वो उत्तीर्ण हो जाते हैं तो उन्हें कंसीडर कर
बिल्कुल उनसे कंसेंट लेंगे, सिर्फ चौदह हजार लोग जो कंसेंट देंगे टॉपर, उनको सीधी नौकरी दे देंगे, उनका कोई फर्दर टेस्ट नहीं होगा।
जी, यानी कुल मिलाकर के अब ये 65,000 नौकरियां आप निकालने जा रहे हैं। कब तक ये नौकरियां जो हैं वो जो तमाम CET के अभ्यर्थी हैं उनको मिल जाएंगी? कितना समय इस पूरी प्रक्रिया में लगेगा? कब टेस्ट, जैसा आपने बताया 21 दिन या एक महीने का समय देंगे, उसके बाद टेस्ट कब तक हो जाएगा, रिजल्ट कब तक आ जाएगा और ये नौकरियां जो 65,000 का आप दावा कर रहे हैं कब तक मिल जाएंगी?
कल हाई अथॉरिटी की एक मीटिंग हुई थी जिसमें मैं भी था, सीएम साहब की चेयरमैनशिप में। सीएम साहब ने 31 दिसंबर 2023 का हमने टारगेट दिया है, पर मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर 31 दिसंबर नहीं तो 31 मार्च 2024 तक ये पूरा का पूरा 65,000 का जो भर्ती का टारगेट है हम अचीव करने में कामयाब होंगे।
सर अभी तक भर्तियां हो कितनी चुकी हैं? 65,000 तो आपने बताया कि अब एक साल यानी फाइनेंशियल ईयर या फिर साल के अंत तक जो है आप देने जा रहे हैं। अभी तक भर्तियां कितनी हो चुकी हैं विभाग के अंदर? क्योंकि बेरोजगारी को लेकर के तमाम दूसरी बातें भी राजनीतिक तौर पर देखने के लिए मिलती हैं, लेकिन HSSC के माध्यम से कितनी भर्तियां अभी तक हो चुकी
चलो, मैं कोई राजनीतिक नहीं हूँ, मैं राजनीतिक भाषा भी नहीं बोलूँगा, पर इन आठ सालों में लगभग एक लाख भर्ती HSSC कर चुका है। और मैं चौबीस मार्च बाईस में आया था चेयरमैन, उसके बाद हमने सोलह हज़ार की भर्ती की है। इस सरकार ने जो जो मनोहर सरकार है, इसने लगभग HSSC के माध्यम से, केवल HSSC के माध्यम से एक लाख लोगों को रोजगार दिया है। ये तो ऑन रिकॉर्ड है, इसमें कोई झुठलाया नहीं जा सकता।
हैं? जी सर, दूसरा CET कब होगा? क्योंकि अब इसके बाद जो तमाम अभ्यर्थी हैं उन्हें इंतज़ार रहेगा कि ये CET अगर दे दिया होता तो 65,000 जो नौकरी हैं उनके अंदर उनका भी जो नाम है वो हो सकता था। तो CET को लेकर के अब आगे क्या प्लानिंग रहेगी? मार्च में तो आपने बताया कि डी ग्रुप के लिए आप कराने जा रहे हैं।
डी ग्रुप के लिए मार्च में है और जो सी के लिए है वो 2022 का तो हो चुका है, जो 2023 का है अक्टूबर और नवंबर में होगा, ताकि उस टाइम तक जितने भी बच्चे प्लस टू में हैं या बीए कर रहे हैं वो क्वालिफाई हो जाएं। और ये हर साल अक्टूबर और नवंबर में CET के लिए एग्ज़ाम हुआ करेगा।
जी होगा। और अभ्यर्थियों को क्या कहना चाहेंगे सर आप खबरें अभी तक के माध्यम से, किस तरीके से वो अपनी तैयारी जो है वो रखें आगे के लिए और सरकारी नौकरियों के लिए?
मैं आपके माध्यम से जो उम्मीदवार हैं, हमारे कैंडिडेट हैं, उनके लिए मेरी शुभकामनाएं हैं और वो अपने अगले एग्ज़ाम की पूरी तैयारी करें। विज्ञापन होने वाला है, विज्ञापन के एक डेढ़ महीने बाद एग्ज़ाम होगा और अब की बार जो एग्ज़ाम होगा उसकी जो जॉब है, जॉब आधारित क्वेश्चन उससे ज़्यादा पूछे जाएंगे। लगभग सत्तर परसेंट क्वेश्चन जो हैं जॉब आधारित पूछे जाएंगे। जैसे कोई व्यक्ति जेई सिविल है तो हम जेवी जेई इंजीनियरिंग उससे सत्तर परसेंट पूछेंगे, तीस परसेंट हम बाकी चीज़ें पूछेंगे जिसमें दस नंबर का कंप्यूटर ज़रूरी है और बीस नंबर में हम सारा अवेयरनेस, जीके, हरियाणा की जीके, ये इस तरह की सारी बातें पूछेंगी। तो हम एक नया ट्रेंड शुरू कर रहे हैं, जॉब ओरिएंटल जो वो है सिलेबस, अब की बार हम ज़्यादा वह पूछेंगे। कुछ बच्चे ये भी कह सकते हैं कि जैसे क्लर्क है, पुलिस है, वहाँ तो कोई जॉब ओरिएंटल नहीं है, तो वहाँ हम एसएससी पैटर्न अपनाएंगे। जो एसएससी कंबाइंड एग्जाम लेती है उस पैटर्न पे हम बच्चों का एग्जाम लेंगे।